नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं ऑनिंद्यो चक्रवर्ती। आपने एक चीज तो जरूर सोचा होगा कि अचानक हमारे देश के जो बड़े-बड़े पूंजीपति है, जिसको हम बिग बिजनेस कहते हैं, उनकी इतनी दिलचस्पी खेती में कैसे हो गई, कृषि में कैसे हो गई? क्योंकि आखिर आप सोच लीजिए कि जो बड़े किसान भी होते हैं उनको हाँ ठीक-ठाक पैसा मिल जाता है, लेकिन कोई भी शहरी बाबू या मैनेजर के तुलना में अगर आप देखें तो उनकी भी आय बहुत कम होती है। और हमारे देश में 80 से ज़्यादा प्रतिशत जो किसान हैं उनकी आय बहुत ही ज़्यादा कम है। तो फिर ऐसे एक सेक्टर में, ऐसे एक क्षेत्र में जहां पर आय कम है, रिटर्न कम है, हमारे बिग बिजनेस की इतनी दिलचस्पी कैसे हो गई? इस सवाल का एक सिंपल जवाब है। ये जवाब ये है कि बाकी जगहों में उनके मुनाफा बनाने का जो चांस है, अपॉर्चुनिटी है, अवसर है, वो घटने लगा है। और इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। मार्केट तंत्र जिसको हम कहते हैं, खुला बाजार, फ्री मार्केट, उसमें क्या बताया जाता है हमको? हमको बताया जाता है कि अगर सबको हम छूट दे दे कि आप व्यापारी बन जाए, आप कोई कारोबार करे, आप खुद एक बिजनेस खोल ले, तो सबका भला है। इसमें जब आदमी मुनाफे के लिए काम करता है तो वो ज़्यादा एफिशिएंट होता है, और जब वो एफिशिएंट होता है तो वो सस्ते में काम करता है, सबको फायदा होता है इससे। मुनाफा जो करता है उसको भी फायदा है, जिसको नौकरी मिलती है उसको भी फायदा है, जो कंज्यूमर या उपभोक्ता है उसको भी फायदा है, और इससे देश में खुशहाली बढ़ती है, देश में विकास होता है। लेकिन असल में बात ऐसा नहीं होता है। असल बात होती है ये कि आप सोच लीजिए कि बहुत सारे उद्योगपति है, कारोबारी है एक मार्केट में, जिसके पास शुरू में ज्यादा पैसा होता है, जिसके पास पूंजी ज्यादा होती है, कैपिटल ज्यादा होता है, जिसको हम अंग्रेजी में डीप पॉकेट कहते हैं, जिसके पास वो ज्यादा है उसी का बोलबाला है। क्यों? क्योंकि वो सबसे पहले क्या करेगा, वो जो सामान बेचेगा वो डिस्काउंट पे बेचेगा। लॉस लेने की क्षमता उसमें होती है। आप कहीं पर भी देखिए आपको दिख जाएगा, टेलीकॉम में देख लीजिए, ई कॉमर्स में देख लीजिएगा कि बहुत ज्यादा डिस्काउंट में वो चीजें आपको बेचते हैं या एक सर्विस आपको देते हैं, और आप उसी सर्विस को लेकर उस कंपनी के एक तरीके से क्लाइंट बन जाते हैं, लॉयल कस्टमर बन जाते हैं। और जब वो दाम बढ़ाते हैं तब भी आप वही चीज खरीदते हैं। और ये क्या होता है कि जैसे वो डिस्काउंटिंग करते हैं, जैसे वो लॉस लेने की क्षमता रखते हैं, उसी तरीके से वो क्या करते हैं कि बाकी जितने भी कारोबारी हैं उनको वो मार्केट में हरा देते हैं, क्योंकि छोटे कारोबारी जो हैं वो इतनी लॉस लेने की क्षमता नहीं रखते हैं। और एक और बड़ी बात जिसकी बात कोई नहीं करता है वो है कि जिस बिजनेसमैन के पास नेता के साथ अच्छे संबंध हो उसी का बोलबाला होता है। तो मार्केट में यही खेल चलता है। यही हमारे देश में भी हुआ है। आप देखिए कि 90 के दशक से जैसे फ्री मार्केट इकोनॉमी लिबरलाइजेशन लाया गया है हमारे देश में और वो लगातार बढ़ता गया है, तो क्या हुआ है कि जितने कारोबारी थे शुरू में 10-15 कारोबारी ज्यादा हो गए, लेकिन धीरे-धीरे क्या हुआ, एक कारोबारी बड़ा हो गया और बाकी सब छोटे-छोटे होकर गेम से निकल गए। और ये जो एक है वो बहुत ही बड़ा हो गया। इसको कहा जाता है मोनोपोली, मतलब एक ही कारोबारी किसी भी क्षेत्र में एक ही चीज बेचने वाला। जब हम मोनोपोली की बात करते हैं तो अब हम सिर्फ एक कंपनी की बात नहीं करते, दो तीन कंपनियां भी एक, अगर एक जगह पे हो जाए, एक मार्केट में हो, एक क्षेत्र में है, तो लगभग वो मोनोपोली होता है, क्योंकि आपके पास चॉइस नहीं रहता है। और उन्हीं के पास सब पूंजी का दम होता है, वो किसी को अंदर आने नहीं देते हैं। कोई भी अंदर आने की कोशिश करता है तो वो दाम गिराकर उसको भगा देते हैं। यही है मोनोपोली का खेल। लेकिन जब मोनोपोली होता है तो क्या होता है, मोनोपोली जब होता है तो बाकी लोग जितने भी हैं उनका काम चला जाता है, जितने कारोबारी हैं वो धीरे-धीरे गरीब हो जाते हैं, जिसको हम इनइक्वालिटी कहते हैं, वो ज्यादा हो जाता है। अमीर और गरीब में अगर आप तौल कर देखें तो अमीर और भी अमीर हो जाते हैं ज्यादा, और गरीब और भी गरीब। और ये जो गरीब जो गरीब हो रहे हैं वो इधर आपको दिख रहा होगा कि वो छोटे हो गए, लेकिन उनका नंबर बढ़ जाता है, नंबर उनका बढ़ जाता है, लेकिन उनकी पूंजी कम हो जाती है, उनकी संपत्ति कम हो जाती है। और जब ऐसा होता है तो क्या होता है, ऐसा होता है कि आप एक कंपनी चलाते हैं, वहां पे आपका ही बोलबाला है, आप मोनोपोली है उस क्षेत्र में और कोई है नहीं, लेकिन खरीदार कहाँ है? बाकी सब तो खरीदने लायक नहीं रहे ना, उनके पास पैसे नहीं है। तब आपका क्या होता है, आप चीजें बेच नहीं पाते हैं और आपका मुनाफा गोल होने लगता है, धीरे-धीरे मुनाफा भी गायब होने लगता है। यही होता है लिमिट, मार्केट का यही लिमिट है कि हर क्षेत्र में एक मोनोपोली तैयार होता है, और जैसे ये मोनोपोली तैयार होता है, मोनोपोली वाला पहले सस्ते में बेचता है, फिर ज्यादा दाम में बेचता है, दूसरों को भगा देता है, फिर किसी को बेच नहीं पाता है क्योंकि खरीदार नहीं रहते। हमारे देश में लगातार यही हुआ है, हर एक क्षेत्र में आप कहीं पर भी देखिए, पेट्रोकेमिकल देख लीजिए, टेलीकॉम देख लीजिए, IT sector देखिए, सीमेंट देखिए, बड़े बड़े कंपनियां, बैंकिंग देख लीजिए, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, दो तीन बड़ी कंपनियां, पूरा का पूरा मार्केट उन्होंने कैप्चर कर रखा है। और इसी के चलते क्या हुआ कि छोटे कारोबारी और भी गायब हो रहे हैं, नौकरियां कम हो रही है और खरीदार गायब हो रहे हैं। और धीरे धीरे ये जितने भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो क्या कर रही हैं, बेच कम पा रही है लेकिन वो खर्चा काट रही है। अपना खर्चा वो काट कैसे रहे हैं, वो लोगों को नौकरी से निकाल रहे हैं, उनका जो पे है, उनकी जो सैलरी है, वेतन है या मजदूरी है, उसको घटा रहे हैं। और जैसे जैसे वो घटा रहे हैं उनका इम्पैक्ट क्या हो रहा है, और भी मांग मार्केट में कम हो रही है, जो चीज़ वो बनाते हैं वो बेच नहीं पाते हैं, इसलिए क्या हो रहा है, उनका मुनाफा बढ़ रहा है लेकिन उनका जो बिजनेस है वो कम होता जा रहा है। अब हमारे देश में एक ही क्षेत्र बाकी रह गया लगभग जहां पर अभी भी मुनाफा करा जा सकता है, और वो है खेती। क्योंकि आप खेती को अगर देखें तो खेत, खेती में लाखों करोड़ों छोटे कारोबारी हैं। क्योंकि अगर आप किसी भी किसान को देखें तो वो एक छोटा कारोबारी है ना, वो एक प्राइवेट सेक्टर का कारोबारी बिजनेस वाला है, वो अपने खेत पे चीजें बनाकर बेचता है और वो उपज को बेचता है, चाहे वो अनाज हो, चाहे वो फल हो, चाहे वो सब्जी हो। तो उसको कहीं पे नौकरी नहीं लगी हुई है, तो वो एक तरीके का कारोबारी है। और इसमें एक बड़ा सा मझौलों का एक बड़ा तंत्र है और हर लेवल पर कोई आ, किसान से खरीदता है, कोई ट्रांसपोर्ट करता है, कोई स्टोर करता है, कोई होलसेल पर मंडी पे बेचता है, तो कोई आपके लोकल मार्केट में आके बेचता है। इन सारे मझौलियों को अगर हम देखें तो 50% खर्चा जो होता है, जो हम देते हैं, अगर कोई भी चीज़ हम खरीदते हैं तो कम से कम 50% ये पूरा जो मझौलियों का चेन है उनको जाता है। अब आप देखिए कि आपको अगर आलू 50 रुपए में ही मिल रहा है किसी टाइम पे, अगर वो 40 पे भी आ जाए तो आपको क्या फर्क पड़ता है कि वो किसान को मिला या एक कंपनी को मिला। करोड़ों लोगों को 50 रुपए का प्याज जो आप खरीदते उससे फायदा हुआ या सिर्फ एक कंपनी को हुआ, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसीलिए जो बड़ी कंपनियां हैं कृषि में आना चाहती है। क्यों? क्योंकि जो मझौले जो पैसे बना रहे हैं या किसान भी जो बना रहे हैं उससे वो अपने तरफ ये पूरा आय लेना चाहते हैं, क्योंकि यही एक बाकी जगह है और कहीं पे ग्रोथ बाकी नहीं है। क्योंकि आप देखिए जो मिडिल क्लास के लोग हैं वो खाना तो कम नहीं करेंगे, हाँ ज्यादा महंगा खाना शायद कम कर दें, लेकिन जो हर रोज का खाना है वो तो खाना कम कर नहीं करेंगे। फ्रिज, टीवी, गाड़ी वगैरह बेच खरीदना शायद बंद कर दे, महंगा शैम्पू की जगह सस्ते शैम्पू पे जरूर आ जाए, लेकिन दाल, आटा, चावल, तेल, आलू, प्याज, सब्जी, अंडे, दूध, ये तो खरीदना ही है, खाना तो खाना ही है। तो इसी में घुसना चाहती है बड़ी कंपनियां, क्योंकि ये मार्केट तय है और ये मार्केट बढ़ेगा ही। तो ये क्या करेंगे, पूरे जो मझौलियों को हटाएंगे, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से किसान को कम पैसे देंगे और रिटेल में हम आपको बेचेंगे उसी दाम में। पूरा पैसा किसका, उनका।
बड़ी कंपनियां, बड़े छोट चार पांच बड़ी कंपनियां पूरा मुनाफा घर लेके जाएंगे। ये पूरे दुनिया में हुआ है। जहां पे भी फार्मिंग यानी कि कृषि में कॉर्पोरेट घुसा है, पूरे दुनिया में यही हुआ है। दो तीन चार बड़ी कंपनियां आ गई हैं, खाना के दाम बढ़ गए, किसान और भी गरीब हो गए हैं। तो इसीलिए हमारे देश में जो बड़ी कंपनियां हैं वो खेती में घुसना चाहती है, क्योंकि बाकी जगह पर उनके मुनाफा करने के अवसर गायब हो गए हैं। तो आज का एपिसोड यहीं तक। आप इसको जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि आप में से बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप में लोग सोचते होंगे अरे ये किसान रो क्यों रहे हैं, उनका ही फायदा होगा। जी नहीं, किसानों का भी फायदा नहीं होगा, आपका भी फायदा नहीं होगा। और गांव से लेकर शहर तक जितने भी मझौले हैं छोटे, चाहे वो छोटा बड़ा आड़तिया हो या छोटा आपका लोकल जो सब्जी बेचता है, सबका नुकसान है। इसलिए किसान खड़े हुए हैं और आप भी उनका साथ दीजिए।